अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं शेख और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel permanent hair patch Delhi। और आज तीन नवंबर को हमने अपनी LUCKNOW ब्रांच की ओपनिंग इनॉग्रेशन कर दी है और अभी मैं अपनी उसी ब्रांच LUCKNOW के अंदर ही हूँ। और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आपको बस स्टैंड से आ, हमारी यहाँ ऑफिस तक किस तरीके से आना है। और मैं वैसे भी आपको बता देता हूँ, हमारा जो ये ऑफिस है बस स्टैंड से सिर्फ सौ मीटर की दूरी पर है। मैं खड़ा हूँ अभी बाहर रोड की तरफ मुंह करके, राइट साइड पे हमारा पड़ता है बस स्टैंड जो सिर्फ सौ मीटर की दूरी पे आप बाय वॉक भी आ सकते हैं। लेफ्ट साइड पे पड़ता है हमारा Alambagh metro station, left side पे Alambagh metro station, right side पे आलमबाग बस स्टैंड। तो आप दोनों तरफ से आ सकते हैं, ये बिल्कुल बिल्कुल सेंटर में पड़ता है। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपको e rickshaw, auto, bus, metro, train या आपकी कोई भी लोकल बाइक या कार से आप यहाँ पर बहुत ही इजीली आ सकते हैं। हमारा जो ये ऑफिस है प्रीतम प्लाजा बिल्डिंग का नाम है, सेकंड फ्लोर पे हमने ये अपना ऑफिस लिया है। यहाँ पे लिफ्ट का प्रोविजन भी है जो कि तकरीबन पाँच से दस दिन के अंदर चालू हो जाएगा। बाकी हमारे अंदर ऑफिस का क्या ओवरलुक है मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। शायद वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए, सो प्लीज वीडियो में आप एंड तक बने रहिएगा ताकि आप वीडियो देख के थोड़ा एंजॉय कर सकें, थोड़ा पैच का लुक देख सकें और बाहर की जो लोकेशन है वहां से आपको किस तरीके से आना है आप इसको बेहतर तरीके से समझ सकें।
ये यहाँ का आलमबाग बस स्टैंड है, आलमबाग बस टर्मिनल। ये यहाँ का नया बस अड्डा है जो अभी तकरीबन तीन साल पहले ही बना है। और इस बस स्टैंड से जो हमारी लोकेशन है ऑलमोस्ट सौ मीटर की दूरी पर है। तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आप प्रॉपर समझ पाएंगे कि आपको किस तरह और कैसे आना है। ये बस स्टैंड से आगे नेक्सा का शोरूम, नेक्सा के शोरूम से आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो वो जहां आप दिख रहे हैं कि एक मस्जिद के ऊपर हरे हरे झंडे लगे हुए हैं, जस्ट उसी के सामने हमारी प्रीतम प्लाजा पे सेकंड फ्लोर पे हमारा ऑफिस है। मैं आपको भी वहीं लेके चल रहा हूँ तो दिखाता हूँ। ये देखें, ये मस्जिद आ गई है इधर, और मस्जिद की जो सामने वाली लाइन है इस पे ये सेकंड फ्लोर प्रीतम प्लाजा शायद आपको नज़र आ रहा हो, मैं और करीब से आपको दिखा देता हूँ। तो ये आइए अपना प्रीतम प्लाजा, ये सेकंड फ्लोर पे आप बोर्ड देख सकते हैं लगा हुआ है हमारा anas sheikh hair solution का। और ये ऊपर इसी बिल्डिंग में लिखा हुआ है प्रीतम प्लाजा, ये दिख रहा होगा आपको। और ये सेकंड फ्लोर हमारा है।
सो फ्रेंड्स, मैंने अभी आपको अपनी इस पूरे एरिया का अपना ओवरलुक दिखाया अपनी इस LUCKNOW ब्रांच का। एक बार मैं आपको बता भी देता हूँ कि हमने यहाँ पे क्या आ, कौन सी जगह पे आ, किस चीज़ की फैसिलिटी रखी है। तो जैसे ही हम यहाँ से जो एंट्री करते हैं, नीचे स्टेयर्स हैं, स्टेयर्स की बिल्कुल जस्ट यहाँ सामने ही अपना लिफ्ट है। लिफ्ट अभी स्टार्ट होने में तकरीबन पाँच से दस दिन लग सकते हैं, लेकिन सेकंड फ्लोर है तो मुझे लगता है लिफ्ट की कोई इतनी ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि थर्ड फ्लोर या फोर्थ फ्लोर वालों को लिफ्ट में ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन फिर भी स्टार्ट हो जाएगी पाँच से सात दिन में। एंट्री करते ही हमने अपने लेफ्ट साइड पे ऑफिस रखा है। अभी ये टफन है, टफन के ऊपर विनाइल लगना रह गया है, तो इंशाल्लाह विनाइल लग के पूरा कवर्ड हो जाएगा। अपना ऑफिस में एंट्री करते ही ये सामने जो आप टफन देख रहे हैं, बिल्कुल बाहर ये रोड है, सामने मेट्रो का फ्लाईओवर जा रहा है, नीचे बसेस की, ऑटो की या अपनी प्राइवेट कोई भी कन्वेंस करके आना चाहते हैं तो हर चीज़ की फैसिलिटी यहाँ पर आपको प्रोवाइड होगी। ये बाहर हमने अपना रिसेप्शन रखा है। रिसेप्शन का जो हमने अपना ओवरलुक निकाला बहुत अल्टीमेट और बहुत ही आप देख सकते हैं वीडियो में माशाल्लाह कितना सुंदर, कितना खूबसूरत लग रहा है ये। उसी के बाद यहाँ पे हमने अपना ये एक वेटिंग एरिया रखा है। वेटिंग एरिया भी बहुत अच्छा स्पेशियस है और खूबसूरत सा है। लेफ्ट साइड पे हमने ये हमारा बाथरूम है। इधर की साइड से हमारे जो ये केबिन स्टार्ट हो जाते हैं। केबिन हमने काफी स्पेशियस केबिन रखे हैं, कोई ज्यादा कंजस्टेड नहीं करा है और आप ये देख सकते हैं काफी बड़ा एरिया है। सो फ्रेंड्स, इस जगह पर जो हमने अपनी ब्रांच करी है आपकी सहूलियतों के लिए हमने दिल खोल कर यहाँ पे आप देख सकते हैं, मतलब कोई कमी नहीं होने दी है। और इंशाल्लाह जब आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आने के बाद आपका मन खुश हो जाएगा आप किसी जगह पर आए हैं। और इंशाल्लाह यहाँ पर आने के बाद आप जो अपनी एक एक्सपेक्टेशन लेकर आएंगे कि मुझे जिस तरीके का काम कराना है तो वो काम भी आपको यहाँ होकर मिलेगा, क्योंकि यहाँ जो हमारा टेक्नीशियन बैठा है वो मेरा ही DELHI ब्रांच का बंदा है जो PUNE में भी जा चुका है और यहाँ पर भी बैठा है। बहुत अच्छा टेक्नीशियन है, तो आप बिल्कुल इत्मीनान रखकर यहाँ पर आ सकते हैं, चाहे आप सर्विसिंग सर्विसिंग कराने आना चाहते हैं या आप पैच लगवाने आना चाहते हैं। तो नीचे जो वीडियो के ऊपर जो नंबर आ रहा है इस पर आप प्लीज़ कॉल करके अपॉइंटमेंट लेके यहाँ पर विजिट करें। डायरेक्ट ना आए, बिना अपॉइंटमेंट के ना आए। तो जब भी आपको आना हो एक दो एक दो दिन पहले आप कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। बाकी हमारी एक DELHI में मेन ब्रांच, फिर LUCKNOW में करी, अब हमने सॉरी DELHI के बाद हमने PUNE में करी, PUNE के बाद हमने LUCKNOW करी। इंशाल्लाह अब नंबर आता है मुंबई का, जो बहुत ही जल्दी होने वाला है मुंबई में स्टार्ट। और मुंबई के बाद भी मैंने आपको नाम बताया थे बेंगलोर, अहमदाबाद और भी उड़ीसा, बहुत सारी जगहों पे हमारे इंशाल्लाह प्लानिंग चल रही है। तो प्लीज़ गाइज अगर आप यहाँ पर आके विजिट करना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आपको हमारी ये वीडियो में जो लोकेशन थी कैसी लगी प्लीज़ मुझे नीचे बताकर मेरा मेरा हौसला अफजाई ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैंने बहुत दिल खोल कर यहाँ पर आप समझ सकते हो लगाया है सिर्फ आप लोगों के लिए कि आप यहाँ पर आएँ तो आप लोगों को यहाँ पर आने का एक अच्छा इन्वायरमेंट मिल सके।